Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं टेस्टी sabudana custurd desert की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो हाफ लीटर दूध में बनकर तैयार हो जाता है और बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही टेस्टी है खाने में और हेल्दी भी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने हाफ पैकेट jelly crystals का ले लिया है और इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से जो पैक पे लिखे हुए हैं उसके हिसाब से आप जेली को सेट कर लें। ये जेली पैकेट्स आसानी से कोई भी जनरल स्टोर में मिल जाते हैं। तो जेली को हम साइड में रख देंगे सेट होने के लिए। अब मैंने एक कप साबूदाने को एक घंटे के लिए भिगा के रख दिया था। इसको पका लेंगे। बिल्कुल दस से बारह मिनट में ये साबूदाना बनकर तैयार हो जाता है। बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएं और कोशिश करें कि साबूदाने में आप ज़्यादा पानी ना डालें, क्योंकि हमने सिर्फ साबूदाना क्रिस्टल्स यूज़ करने हैं आखिर में। अब देखिए साबूदाना अच्छे से पक गया है। स्टोव की फ्लेम बंद कर दें और साबूदाने को भी ठंडा कर लें। अब हम बनाएंगे कस्टर्ड। तो इसके लिए मैंने half litre full fat milk ले लिया है। फुल फैट मिल्क लेने से कस्टर्ड जो है बहुत ही क्रीमी और टेस्टी बनेगा। तो कोशिश करें कि आप भी फुल फैट मिल्क ही लें। अब दूध दो बॉयल होने के बाद में मैं इसमें हाफ कप शक्कर ऐड कर रही हूँ और अच्छे से शक्कर के घुलने तक इसको पका लेंगे। अब देखिए शक्कर घुल गई है। तो जब दूध गर्म हो रहा हो गया था, मैंने इसमें हाफ कप दूध पहले से ही साइड में निकाल के रख दिया था। उसमें two tablespoon vanilla custard डाल के घुला लिया है मैंने। अब ये कस्टर्ड एक साथ इसमें डालेंगे और कंटिन्यूस हमें स्टर करते हुए मिक्स करना है कस्टर्ड को। और विस्कर से जब हम कस्टर्ड बनाते हैं इस तरह से स्टर करके, तो कस्टर्ड बहुत ही क्रीमी बनता है। देखिए कितना क्रीमी कस्टर्ड बनकर तैयार है, देख सकते हैं आप। तो कस्टर्ड तैयार होने के बाद में हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे कस्टर्ड को भी। तो अब सारी चीज़ें तैयार हैं। तो अब हम असेंबलिंग करेंगे। तो देखिए कस्टर्ड तैयार है। इसमें हम ये जो मेरे पास चम्मच है तो उससे मैं तीन टेबल स्पून भर के, ये तीन बड़े चम्मच भर के ये साबूदाना ऐड कर रही हूँ। सिर्फ साबूदाने के क्रिस्टल्स डालना है, पानी नहीं डालना है। अगर पानी बहुत हो तो छन्नी में ऐड करके डालें। एक टेबल स्पून सब्ज़े को मैंने थोड़े से पानी में भिगा दिया था, ये ऐड कर देंगे। तो ये सब्ज़ा और साबूदाना डालने से ये डिज़र्ट बहुत ही लो कैलोरी और हेल्दी हो जाएगा। अब देखिए थोड़े से इसमें फ्रूट्स ऐड करेंगे। दो कप मिला के मैं ऐड कर रही हूँ। सारे मीठे फल ऐड करने हैं, कोई भी आपको इसमें सिट्रस फूड नहीं ऐड करना है। तो इसमें है अनार और अंगूर, चीकू और आम है। मैंने आम ले लिया है क्योंकि आम सीज़न में है। आम थोड़े से और छोटे कट करके ऐड करें। अब देखिए जेली भी सेट हो गई है, तो इसको हम छोटे से क्रिस्टल्स में कट कर लेंगे और ये भी हम आधी ऐड करेंगे क्योंकि हम बाद बाकी की गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे। तो देखिए क्रीमी custurd sabudana desert तैयार है, देख सकते हैं आप कितना मज़ेदार बना है और सिर्फ हाफ लीटर मिल्क में बना है ये। तो चलिए सर्व कर देंगे इसको अब हम।
तो ऊपर से मैंने थोड़े से जो jelly crystals बचे थे वो ऐड कर दिए और थोड़े से आम के छोटे पीसेस और ड्राई फ्रूट से इसको सर्व कर दिया है। तो टेस्टी sabudana custurd desert तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking channel को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। और ये ये डिज़र्ट ज़रूर ट्राई कीजिए इन गर्मियों में, ये बहुत ही अच्छा लगेगा और healthy भी है खाने में।